अस्सलाम एवरीवन, 10:05, ब्रेनस्टॉर्म Training Session 15 फरवरी और आज का जो हमारा टॉपिक है it is ego. What is ego and इसके क्या, इसका होना, इसका ना होना या इसका कितना ज़्यादा हो जाना, क्या मसाइल होते हैं या क्या इसके लिए बेहतरी भी होती है, ईगो होना भी चाहिए और कभी कभी नहीं भी होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे और आप लोगों को साथ लेके चल, आप लोगों से भी पूछेंगे और ख़ुद भी बात करेंगे। इससे पहले जो मैं बात करना चाह रही हूँ वो ये है कि बिल्ड your connection का एक प्रोग्राम है जो हमने स्टार्ट किया हुआ है, उसमें आप सबको होना लाजमी है। तलहा काइंडली जो बिल्ड your connection का इंटेक है वो इनके साथ शेयर कर दें, ताकि अगर कोई बिल्ड your connection में नहीं है तो वो अभी दोबारा से उसको लिंक कर लें और साथ इनको उस व्हाट्सएप का लिंक भी दे दें ताकि ये उसको ज्वाइन कर लें। जो जो आप लोगों में से कौन लोग हैं जो बिल्ड your connection programme में नहीं है, काइंडली हैंड रेज करें।
मैम बिल्ड your connection में ना जो फॉर्म फिल करता है, ठीक है, और शीट वगैरह शीट देता है तो उसको ही हम उसका ग्रुप का लिंक देते हैं।
जी ठीक है। सना, आपके पास बिल्ड your connection का नहीं है सिस्टम? सना बतूल, सफिया खान और कौन है?
नो मैम, नहीं है।
ओके गुलरुख, आप बिल्ड your connection में है?
जी नहीं है।
अदनान, आयशा, और
ये सॉरी, जो नए आए इनसे पूछ लो कि इनके कितने हैं, क्या कहते हैं, ऑलरेडी कनेक्शन कितने हैं।
जी मैम। जी मैम हूँ।
आप हैं कि नहीं है?
जी मैं हूँ, मैंने कल वो मीटिंग ज्वाइन की थी।
बिल्ड your connection की कि मीटन की?
मीटिंग की।
मैं बिल्ड your connection की बात कर रही हूँ, Meetin is something else. Build your connection on LinkedIn, ये चीज आपके जो लिंक्डइन के अकाउंट्स बनवाए हैं इस पे आपको 1000 कनेक्शन, हमारी कोशिश ये है कि हम आपको यूनिक कनेक्शंस दें ताकि आप उन्हीं को मैसेज सेंड करें और अपने कनेक्शंस को बनाएं।
hmm.
और जो लोग उसमें एक्टिव नहीं होते हैं हम उनके कनेक्शंस को रिमूव भी कर देते होते हैं, क्योंकि वही कनेक्शन हमारे यूनिक कनेक्शन हम लोगों ने औरों को देने होते हैं। तो अगर आप लोग नहीं, ये ज़रूरी है आप किसी भी प्रोजेक्ट पर फॉलो करने के लिए आपके 1000 प्लस यूनिक कनेक्शंस होने चाहिए, तो आप उसके अंदर आ सकते हो, तो किसी प्रोजेक्ट पे आ सकते हो। और उसका ये है कि आपने सिंपली ये फॉर्म फिल करना है और एक शीट शेयर कर देनी है तलहा के साथ, वो आपकी ड्राइव की शीट है, हम उसके अंदर आपकी पूरी एंट्री करके आपको फॉरवर्ड कर देंगे। तलहा उसका how to start जो है, how to share a sheet, उसका ड्राइव की जो शीट है उसका भी लिंक सेंड कर दें ताकि इन लोगों के लिए इजी हो जाए। आप लोग ये
जी मैम, मैंने दो शीट्स, दो इनको लिंक्स मैंने शेयर किए हैं अभी। एक मैंने दिया है इनको इनटेक का और दूसरा how to start.
ओके ये दोनों काइंडली पिक कर लें, ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। तला ये वाले जो है ना, हमारी शीट जो इनके साथ शेयर की जाती है ना, उसमें भी रख दो और बिल्ड your connection के नाम से कि उसकी ये डिटेल्स हैं, और जो जो बिल्ड your connection में नहीं है वो आ जाए ताकि वो अपने कनेक्शन हमसे ले और उनको बिल्ड करना शुरू करे ताकि इनकी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग हो। ये कनेक्शन जो आप बना रहे हैं ये सारे आपके ऑनर्स हैं यूएस में डिफरेंट डिफरेंट फील्ड्स में, ठीक है। तो हम डिफरेंट फील्ड्स के ऑनर्स या फाउंडर्स या प्रेसिडेंट उनके कनेक्शन इसलिए बनवाते हैं ताकि जिस वक्त हम किसी प्रोजेक्ट पे हों तो हम फ़ौरन से जो हमारी रिक्वायर्ड लोग हैं हम उनको फ़ौरन से कैच कर सकें, बजाय इसके कि पहले हम उनको कनेक्शन में लेके आएँ और फिर उनके साथ हम बिजनेस स्टार्ट कर सकें। तो हमारे पास वो पहले से ही होने चाहिए और फिर हम उनको एकदम से कोई भी प्रोजेक्ट हो तो उनको अपना हम अपना प्रोडक्ट या जो भी हम चीज़ ले रहे हैं या कर रहे हैं प्रोजेक्ट जिसके ऊपर भी है उसकी हम पिच उनको कर सकें। So it is very important to have your own build your connection sheet, और आप लोग उसके ऊपर दिन के 19 कनेक्शन भेजो और अपने लिंक्डइन को स्ट्रॉन्ग करो। हमारे Pakistani connections, Indian connections, Bengali connections, Gulf के कनेक्शंस, ये हमें किसी काम के नहीं है। ये सिर्फ हमारा नंबर बढ़ाते हैं कि हमारे कनेक्शन का नंबर इतना है। अदर देन that उसका और कोई फायदा नहीं होता, हमें फायदा सिर्फ यूएस कनेक्शंस का ही है। अब ये भी काफी लोग मुझे कहते हैं जब हमें उनका फायदा नहीं है तो हम इनको डिलीट कर देते हैं, तो वो भी आपने डिलीट नहीं करना क्योंकि उन्हीं से आपके कनेक्शन का काउंट बढ़ता है। पाकिस्तानी अपने जेवी जीनियस या जितने आगे पीछे वाले लोग हैं, जो नॉन यूएस लोग हैं, उनसे आपके कनेक्शंस का काउंट बढ़ता है। दो चीजें काउंट की जाती हैं किसी भी बिजनेस के अंदर आने के लिए, एक आपका कनेक्शन का काउंट और एक आपके कनेक्शन की स्ट्रेंथ कौन सी है, कौन से कंट्री के ज्यादा आपके पास कनेक्शन है। तो ये दो चीजें देखी जाती हैं। तो आप मेक श्योर करें कि आप लोग इस प्रोग्राम में हो, कोई चार्जेस आपसे नहीं चार्ज कर रहा, कोई किसी से कोई बात, कोई किसी इस तरह की कोई बात ही नहीं है कि हमको पैसे आपसे लें। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, ट्रेनिंग भी और ये कनेक्शन भी। हम आपको जिस वक्त प्रोजेक्ट्स आते हैं तो हम आपको उल्टा पैसे दे रहे होते हैं, हम आप लोगों से चार्ज नहीं कर रहे होते। मुझसे कल किसी ने पूछा था, वकास ब्लड वाला if he is here, उन्होंने अपने उसके लिखा हुआ था, व्हाट्सएप पर लिखा हुआ था, he asked me कि व्हाट आप मीटन का प्रोजेक्ट के पैसे कितने लेंगी मुझे अंदर लेने के, मुझे इनरोल करने के। तो वो मैं उसको भी क्लियर कर दूँ और जो जो उसके साथ ये बात सुन रहे थे, देख रहे थे, उनको भी क्लियर कर दूं कि we don't charge you anything. हम आपको ये ट्रेनिंग भी मुफ्त दे रहे होते हैं, हम आपको आपके कनेक्शन और ये सब हम मुफ्त कर रहे हैं, इसमें फ्री कर रहे हैं, इसमें हम आपसे कुछ चार्ज नहीं कर रहे। We do have old people जो हमारे साथ काम कर रहे हैं, आप उनसे भी कंफर्म कर सकते हो। उल्टा हम लोग आपको प्रोजेक्ट्स दे रहे होते हैं, उनके पैसे दे रहे होते हैं, हम कुछ चार्ज नहीं करते। क्योंकि जितने भी आगे पीछे ऑनलाइन अर्निंग के ग्रुप्स हैं उनका कोई ना कोई सिलसिला पैसे लेने पे आ ही जाता है, थोड़ा थोड़ा, थोड़ा नहीं ज़्यादा नहीं तो थोड़ा, कि हाँ जी हम इतने पैसे लें, इतने पैसे इन्वेस्ट कर दें और ये कर दें। हमारे तरफ ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये बात क्लियर करनी थी। सेकेंडली, मैंने एक टॉपिक किया था positive thoughts and negative thoughts, उसके ऊपर अगर किसी का कोई क्वेश्चन है आप लोग हैंड लोअर कर लें और जो लिंक्स दिए हैं काइंडली आप उनको देख लें, उनका वो अपने पास सेव कर लें और आज या कल में आप तलहा से राब्ता करें, उसके ऊपर जो भी बात करनी है build your connection के ऊपर, वो तलहा आपको गाइड करेगा। तलहा उसको लीड कर रहा है, फरजाना है, तलहा है। जी इरम फवाद।
समर, मुझे ये पूछना था क्योंकि मैं पहले से ही बिल्ड your connection के ग्रुप में हूँ, तो मुझे बाकी डिटेल देनी है और अब शीट हमें वो वाली देनी है जो अपडेटेड है, जो हम पहली कनेक्शन।
नहीं, आप लोगों ने क्यों देनी है? This is for newbie.
अच्छा, हमने नहीं देनी। अच्छा, okay, done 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 done,
Once you people are already in that procedure, तो फिर आपको क्या जरूरत है?
okay, बस ठीक है,
This is for new people. हमें नए लोगों को तो एक्सप्लेन करना है ना।
बस ठीक है, thank you.
Okay, सो कोई किसी का कोई question regarding the topic we have discussed last week, किसी का कोई सवाल है उसके बारे में तो अपना हैंड रेज करें। इरम, मैंने आपका हैंड लोअर किया, I thought कि आपका पुराना ही सवाल था, अगर कोई नया है तो you can raise your hand. Ji anyone? जी इरम? नहीं, इरम का लोअर है। अच्छा, इरम का है। जी इरम,
नहीं, वो बटन पुश नहीं हो रहा है इस वजह से वो है, तो thank you so much, मैं कर रही हूँ उसको ठीक करती हूँ।
ओके। जी रिजवान,
मैम, ये कनेक्शन वाले ग्रुप में हमें 500 कनेक्शन होने के बाद ऐड किया जाएगा ना?
सॉरी,
मैंने कहा कनेक्शन वाला जो ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, जो कनेक्शन बिल्ड वाला ग्रुप है जो, उसके अंदर हमें 500 कनेक्शन होने के बाद ऐड किया जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी, नहीं, उसको अभी आपके साथ ये दो लिंक शेयर किए गए हैं, हमने आपके कनेक्शंस बढ़वाने हैं। वो अभी आपके जितने भी कनेक्शंस हैं हम अभी आपको ले लेंगे।
ओके
वो हमारा इंटरनल ग्रुप है, वो कोई ऐसा ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है।
जी मैम, वो लिंक रिसीव नहीं हुआ मुझे,
सॉरी
वो लिंक मुझे नहीं मिला चैट बॉक्स में।
भाई, आपने लेट ज्वाइन किया होगा। We already shared in chat box and we will do it again. कल आप फिर से कर दो बच्चे। हमने चैट बॉक्स में दो लिंक शेयर किए हैं, काइंडली आप उसको रख देख लें और अपना अटेंडेंस भी मार्क कर दें। तला you can quickly दोबारा शेयर कर।
जी मैम, ओके।
अच्छा जी Sana, what's your question?
Ma'am, today is my first day in meeting. Ma'am, आपसे ये जो build your connection on LinkedIn, ये जो आपने लिंक सेंड किया है, इसमें फॉर्म फिल करने के लिए उन्होंने गूगल शीट लिंक कहा है, तो मैम ये काइंडली बता दें ये क्या बात है, इसकी समझ नहीं मुझे आ रही।
okay, आपको दो लिंक दिए गए हैं, एक फॉर्म है और एक how to start है। वो फॉर्म Fill करने से पहले आपको how to start देखना है।
Yes ma'am.
हम कोई भी काम देने से पहले उसका how to start बनाते हैं, एक वीडियो बनाते हैं ताकि आपको पता हो कि हमने कैसे करना है।
Okay.
ओके, इसलिए आपको ये पता होना चाहिए, हम आपको कोई भी टास्क देंगे उसका या तो how to आपको करके बताएंगे या उसका एक लिंक देंगे how to start का, आप उसको आराम से देखें।
Ji ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am.
ठीक है जी।
Yes ma'am, thank you.
Sorry सना, वो how to start में जब वीडियो देखोगी तो आपने जैसे नोटपैड बनाते हैं गूगल की, एम्प्टी शीट देनी है अपने नाम की ना, ताकि उसके अंदर ये आपको कनेक्शन डाल दे, ठीक है?
Ji ma'am. Ji ma'am.
जी गुलरुख खान, आपका क्या क्वेश्चन था? Gulrukh, is it your real name और आप किसी के मतलब कोई और नाम यूज कर रही हैं किसी? गुलरुख,
मैम, ये मेरा रियल नेम है।
ओके ठीक है। आपका हैंड रेज था,
जी, मैं यही क्वेश्चन पूछ रही थी जो अभी सना ने पूछा है कि ये गूगल शीट लिंक जो है इसको क्या फिल करना है यहाँ पर, वो मैं फॉर्म फिल कर रही थी।
How to start check करें ना, देख लेते हैं। ठीक है, okay, now I am going back to my topic.
ji ji ठीक।
I thought कि आप लोगों ने हैंड रेज किया है फॉर the previous topic, लेकिन मैम वो आप लोगों को क्लियर है। Today's topic is ego. कोई मुझे बता सकता है? हाफिज भाई, आपने अटेंडेंस शीट को चेक कीजिएगा क्योंकि वहां पर आज मार्किंग वगैरह होगी, क्योंकि सवाल जवाब इनके साथ काफी हो रहे हैं। और हाफिज भाई मेरे ख्याल में चले गए हैं। फरहाना आप चले जाइएगा, देख लीजिएगा।
Okay.
Okay, what is ego? कोई बता सकता है what is ego? Ego क्या चीज है? अच्छी है, बुरी है, होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? What is ego? Hand raise करें जल्दी से। Very few minutes I have. Hand raise. Ji Ram, ego.
A person's sense of self-esteem or self-importance, he needs to boost his ego. So ego negative भी होती है, ego positive भी होती है. So we should always choose the positive one. Ego जो है इंसान के माइंड में एक ऐसा एरिया है जहाँ पे आप अपने आप को बढ़ा चढ़ा के बता सकते हैं और अपने कुछ रूल्स होते हैं उस मुताबिक चल सकते हैं।
Thank you. Anyone else? Anyone else?
Ayesha, what is ego? मुझे कुछ मतलब लाजमी नहीं कि आप अपनी उसमें बताओ, इंग्लिश ट्रांसलेशन पूरी बताओ, आप what you think is ego.
Ma'am, ego मतलब कि आप किसी के आगे अगर आपको झुकना पड़े लेकिन आप अपनी ईगो में रहें कि आपने नहीं झुकना, किसी को सॉरी आप कहीं कहना चाहें लेकिन आपने कहना है बस मेरी ईगो, मैंने इसे सॉरी नहीं कहना, इसको खत्म करना मतलब इसको ईगो कहते हैं। कि आप इसको कैसे खत्म करें?
ये मेरे ख्याल में ये नेगेटिव ईगो आपके आप बोल रही हो। जी सफिया खान।
जी, ego is self defend करता है, जो कभी भी ओनली जस्ट not sorry पर कि हम सिर्फ सॉरी बोल लें।
Safia,
और ईगो एक आप में एक सेल्फ एक्टिविटीज होती हैं जो आपको खुद, just example, ego is thinking are the smartest person on the earth और the most central part of your mind. So ego is आपको कभी कभी पॉजिटिव वे में भी ले जाता है और कभी कभी नेगेटिव वे में, लेकिन नेगेटिव आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है, लेकिन पॉजिटिव वे आपको बूस्ट करता है आपको आगे बढ़ने के लिए।
Okay,
So and just
ji finish करें।
if person is big ego, just example, are practice and full on and important things and better than others. तो अगर आपके दिमाग में ये आता है कि आप बेटर हैं अदर्स से, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। लेकिन अगर आप ये इसको पॉजिटिव में लेके चलते हैं तो ये ईगो आपको एक तरीके की एनर्जी देता है। और आपके सारे ज़्यादातर देखा गया है ईगो जो है आपको कॉम्प्लेक्स में ले जाता है और सुपरियरिटी की जगह आपको लगता है कि हम सबसे बड़े हैं और हम सबसे अच्छे हैं, तो ज़्यादातर इस वे में जाते हैं।
Okay okay, thank you very much Safia. Sana, Sana
ji ma'am, जैसा मैम सफिया ने कहा, मैं भी तकरीबन उनके साथ स्टैंड करती हूँ। Ego stands for both in positive and negative way. Ego का मतलब अना है कि these are rules of yourself, कि attitude, it also stands for attitude, कि आपने जो अपने रूल्स बनाए हैं आप उनके मुताबिक चलें, और अगर आप इसको नेगेटिव वे में यूज करोगे तो ये आपके लिए हार्मफुल होगा।
ठीक है, thank you very much.
That's it.
Ji Talha.
Talha.
Ma'am, हमारे माशरे में जो ईगो है वो मेरे ख्याल से ज़्यादातर नेगेटिव वे में ली जाती है। हर इंसान के अंदर यही ईगो है कि मैं, मैं और सिर्फ मैं। हर इंसान यही कहता है कि जो मेरा है, जो मैंने किया है वो सबसे बेस्ट है, जो किसी और ने यानी कि किया है वो बिल्कुल भी कुछ नहीं है, मेरी चीज़ सोना दूसरे की चीज़ लोहा। सो हमारे माशरे में तो ज़्यादातर ईगो जो मैंने आज तक अपनी आंखों से देखा है वो यही है कि हर बंदा नेगेटिव में ईगो यूज़ कर रहा है।
Okay, thank you very much. आप लोगों ने, आप सब ने बिल्कुल सही पकड़ा ईगो को, क्योंकि ये डेली का एक हमारा चैप्टर है जो हम खुद भी इसके साथ फाइट कर रहे होते हैं। अगर हम थोड़ा सा समझदार हैं और अगर हम अपने आप को, अपने दिमाग को कंट्रोल कर सकते हैं तो हम इस चीज़ को ओवरकम करते हैं और डिफरेंट जगहों पे हम अपनी ईगो को मारते भी हैं और उसको सामने लेके भी आते हैं। मैं आपको बताती हूँ, ego itself, ego is a English word. इसका मतलब एक जो लैटिन वर्ड है, ego, English and Latin both are different, ठीक है। इंग्लिश में आप इसको ईगो कहते हैं, लेकिन लैटिन में इसको आप आई कहते हैं। आई मतलब मैं। In a Latin word, in a Latin language it is I. I मतलब मैं। उर्दू में भी जिसे आप कहते हैं मैं, मैं, मैं ही मैं, मैं हूँ, मैं। तो इसका ईगो का मतलब ही आई है। अगर आप इसको लफ्जी मतलब पे जाएं, I am the best, I am the one, I am the only one, ये वाले मतलब जहां पर मैं लफ्ज आ जाता है वो तो जाहिर बात है वो मेरी जात, मैं ही हूँ सब कुछ और कोई कुछ भी नहीं, यही सारी बात होती है। दूसरी बात यह है कि ये जो मैं है ये कभी आपके लिए ईगो जो है, सॉरी, ये जो आपकी ईगो है ये कभी आपके लिए अच्छी है। आपको अपने आप को समझना, सेल्फ एस्टीम आपकी, सेल्फ रिस्पेक्ट आपकी, आपकी आइडेंटिटी, जब तक तो आप इसको पॉजिटिव वे में लेके जा रहे होते हो तब तक तो आपकी ईगो अच्छी है, it's positive. जैसे ही आप इसको अपने से बढ़ा के लोगों को कंपेयर करना शुरू कर देते हो, अपने आप को उनके साथ कि मैं तो बेहतर हूँ, I am superior and these people are the virtuous, Nazir आपको पैनलिस्ट बना देते, ये लोग तो मेरे से कमतर हैं, या मैं इन्हें ये मैंने काम किया है और ये मैं ही कर सकता हूँ, ये कोई नहीं कर सकता, वो आ जाती है नेगेटिव ईगो, ठीक है। फिर उसका एक एक्सट्रीम पार्ट होता है super ego. Super ego is that आप you are the at the last stage of your egoistic nature, जिसके अंदर आपने ना तो किसी की सुननी है, ना आपने किसी किसी की माननी है। आपने जो अपने दिमाग की आगे, दिल की आगे आपने वो करनी ही करनी है, चाहे वो आपको नुकसान दे दे या चाहे वो दूसरों को नुकसान दे दे। You don't think about others के हाँ जी वो क्या कर रहे हैं, या उनके साथ चलने वाला सिस्टम ही खत्म हो रहा है। आप उसको इंडिविजुअली अपनी ज़ात के लिए लेके चल रहे हो, तो that gonna be the extremist form of the ego. एक इसकी फॉर्म है ID. ID is the most I can say aggressive form of ego, जिस जो आपकी I can say that that gonna be the evil side of the ego, that ID. वो आपको गलत मतलब बहुत एक्सट्रीम पे जाते हुए आपको जैसे जैसे कहते हैं ना, ये इंसान की ये शैतानियत है इसकी कि ये लड़ाई करवा रहा है, या इसकी ईगो जो है ये हमें डिस्टर्ब कर रही है, ये इसकी वजह से हम लोग परेशान हैं और ये अपने आप को क्या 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 समझ रहा है। वो जो आपका एक आंसर होता है अग्रेसिव नेचर वाला, that is called ID, which is evil form of your ego. एक सेकेंड जी, मुझे बच्चे साइड पे कर दो। तो क्या हम ईगो, जब हम पैदा होते हैं, क्या हमारे साथ ईगो पैदा होती है? जब हम इस दुनिया में आते हैं तो क्या ईगो भी पैदा हो जाती है हमारे साथ? तो यस, जैसे ही आप अपने आप को समझना शुरू करते हो तो आपको पता चलता है, आप पहचानना शुरू कर देते हो अपने आप को। The ego is born out of, actually the ego पैदा कहाँ से होती है? Is born out of fear and isolation, fear और आइसोलेशन के जो आंसर है उसमें, उसके तहत ईगो जो है वो आपके अंदर पैदा होती है। और ये आप बचपन से ही जैसे जैसे बड़े हो रहे होते हो आप इन फियर से लड़ रहे होते हो कि मैं आइसोलेट तो नहीं हो रहा, या मुझे किसी चीज़ से डर तो नहीं है, उस डर को ओवरकम करते करते क्या मैं अपने आप को इतना तोप तो नहीं समझने लग गया कि मैं अब उससे डरता नहीं हूँ और मैं किसी को समझता नहीं हूँ। तो ये इस तरीके से एक्चुअली हमारे साथ साथ ईगो भी बड़ी हो रही होती है। The ego is born out of fear and isolation. It creates our identity and separates us from those around us when we were the child. The birth of the ego is the process of identifying self in the term of opposing others, ourselves to others. अपने आप को दूसरों से अलग समझना, और उसको जो मैंने पहले बात की कि आप अपने आप को पहले तो आप गुड वे में सोच रहे होते हो कि ओके फाइन मैं हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ, लेकिन फिर वो जो मैं कर सकता हूँ वो आ रहा था मैं ही कर सकता हूँ, मेरे अलावा ये कोई नहीं कर सकता। तो that is the negative part of your ego.
आपकी ईगो जो है वो हर वक्त आपकी एनिमी भी नहीं होती। Ego is not a problem. Stop treating it as your enemy if it is a positive. अगर आप उसको पॉजिटिव साइड पे हो तो stop treating it as a enemy. अपने आप को इस माशरे में या इस दुनिया में अगर आप आए हो तो you are identity, उसको अपनी आप आइडेंटिटी को मार नहीं सकते हो, ना ही कोई ऐसा आंसर कोई किसी को आपने अपनी आइडेंटिटी को मारने देना है। लाइक आपको कोई दबाए भी ना, नाजायज दबाए भी ना कि हाँ जी you are nothing and I am something and that person is something, और आपको वो डाउन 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 करते इतना डाउन कर दें कि आप उसको उसके डिप्रेशन में चले जाएं या आपको एंजाइटी अटैक्स आने शुरू हो जाएं। मोस्टली डिप्रेशन में लोग चले जाते हैं कि मैं हूँ ही ऐसा, शायद मेरे इस चीज़ से बचने के लिए ये जो एक ईगो, पॉजिटिव ईगो का आंसर है, ये आपने अपना लाइव रखना होता है और साथ लेके चलना होता है, कंट्रोल लेके चलना होता है। Do we have any question here? Do we have any question here? Okay. इरम, आपसे मैं एक सवाल करूंगी। आप जब कोई अपनी प्रेजेंटेशन या आप जिस वक्त अपने उसमें जा रही होती हैं, अपने सेशंस में जा रही होती हैं, how many times you think you know this thing and the other don't know what you gonna explain them? आप लाइक आपको तो इसलिए मैंने पिक किया है क्योंकि आप एक प्रोसीजर में हो। Don't mind कि मैंने आपको क्यों लिया, मैं इजीली आपसे बात करता हूँ, जो मैं बात कर रही हूँ आप समझ रहे होगे, इस वजह से मैंने इसलिए आपको पिक किया है। So how many times you think कि मैं जो मैं आज इनको बताने वाली हूँ इनको नहीं पता होगा?
ji. एट फर्स्ट जब तक मुझे बात पता नहीं होती है मैं बोलती ही नहीं हूँ। पहले तो honestly speaking I am very fair to myself, क्योंकि ये भी एक ट्रेनिंग होती है आपके माइंड की कि you don't have to say के और थिंक के you are the best in the world. लेकिन जब आप जाते हैं किसी लेक्चर्स पे, अगर आपके पास नॉलेज है एंड you know sometimes ऐसी सिचुएशन हो जाती है वहां पे कि आपको किसी की जगह जाके बोलना पड़ जाता है और जो है ना समटाइम्स आपको वो हैंडल करना पड़ता है, तो कुछ और हो जाता है स्टेज पे खड़े होके, और पीपल बजाय वो घबराने के हम कोई और टॉपिक पकड़ के उसको शुरू कर देते हैं।
ऐसे
So I think it's all the game of, it's not ego at my side कि जी मुझे मैं जब तक श्योर नहीं होती हूँ कि जी मुझे पता है, और अगर मुझे नहीं पता है तो मैं जुल्करनैन जैसे बच्चे से भी फोन करके पूछ लेती हूँ, बेटा मुझे ये नहीं आता जरा सिखाना।
तो <clears throat> thing is, this is what it is, you have to train your brain, because जो आपके ब्रेन के अंदर चीज एक ईगो नामी चीज है, वो सेल्फ प्रेजिंग चाहती है। वो चाहती है कि अगर, यस, because हर वक्त सेल्फ प्रेज होने से इंसान ओवर कॉन्फिडेंट हो जाता है और अब आप एक मॉडरेट लाइफ में नहीं रह सकते।
यही ऐसे।
तो I think अल्लाह का एहसान मानना चाहिए कि आपकी पूरी जगह पे जब आप जाते हैं तो आपकी इज्जत मानी जाती है। When I step in somewhere तो एवरीबॉडी नोज कि जी इरम फवाद आई है तो वो कोई सही बात करके जाएगी। ये उस जात का एहसान है मेरे पे कि जी ये बात होती है, वरना मैं इस काबिल नहीं। तो दूसरा, जब आपको कोई चीज नहीं आती है मैं रिफ्यूज कर देती हूँ। मैं ये सोच के नहीं जाती आज जाऊंगी और जीत के आऊंगी, कभी भी मैंने ऐसे नहीं सोचा। इसलिए कि
और अगर ये जो अल्फाज सबके होते हैं दिमाग में होती है कि Iram Fawad is coming and we gonna hear something good, ये
जी बिल्कुल, ये भी एक बहुत बड़ा मसला है, ये भी बहुत, मुझे तो बहुत मसला है क्योंकि मैं ऐसे सोच के नहीं जा रही होती, लेकिन लोग जो है ना वो ओवर क्या कहना चाहिए, अपने आप को डिफेंडेंट के तौर पे जो है ना वो कुछ और ऐसी हरकतें करते हैं जिसके ऊपर मुझे समझाना पड़ता है उन लोगों को। समटाइम्स मेरे जो कंपटीटर्स हैं, मैं किसी भी फील्ड की बात करती हूँ, इवेंट मैनेजमेंट की बात करती हूँ, या मैं किसी जगह भी जाती हूँ, मैं तो 17 चीजें करती हूँ, लेकिन the thing is like people get a little <laughs> afraid, I guess। मैं यही कहूँगी, जबकि I'm that kind of a person कि you're confident enough, but if I don't know anything, I can ask anyone। मैं अपने से छोटों से सीखती आ रही हूँ, मेरे ख्याल से मेरे स्टूडेंट्स मुझे सिखाते रहे, और आज मैं इस वाली क्लास में भी इसीलिए हूँ कि एवरी डे शायद हो सकता है मुझे वो चीज़ ना मालूम हो। मैं पिछले 1-1.5 साल से इन लोगों के साथ हूँ और समर गवाह इस बात की कि चाहे मैं ट्रैवल कर रही हूँ या मैं कुछ भी कर रही हूँ, just for the sake of project नहीं, for the sake of something new that I need to learn।
knowledge.
ठीक है, हो सकता है मैं वो मिस कर दूं और फिर मैं उसकी वीडियो मांगती रहती हूँ, 24 घंटे लोगों को तंग करती हूँ, जुल्करनैन तो इसका गवाह है। तो the thing is like all you need to do is train your mind। पहले मैं कभी ऐसे सोचती थी कि हाँ जी ऐसे होना चाहिए, आज से कोई 12 साल पीछे अगर मैं चली जाऊं तो ऐसी बातें मैं जरूर करती थी कि नहीं मैं तो मतलब ब्रिगेडियर की बेटी हूँ और मैं तो ऐसे करूंगी, ऐसी बातें मैं करती थी। लेकिन मैंने सोचा कि ये सारा जो आपका जहन बना के रखता है कि आपकी पर्सनैलिटी ऐसी है, आपने ये करना है, आप जाएंगे और छा जाएंगे, ऐसे नहीं होता। फिर आपको डिसअपॉइंटमेंट होती है जब आपको वो चीज नहीं मिलती।
ऐसे ही है, ये हमारी ईगो होती है जो हम लोगों को इस नहज तक ले आती है कि हम अपने आगे पीछे एक होल बना लेते हैं, एक ऐसा रूम क्रिएट कर लेते हैं जिसमें हम मिरर का एक ऐसा शीशा जिसे आप आईना कहते हैं, जिसमें सिर्फ हम ही देख रहे होते हैं और हमें कोई और दूसरा देख नहीं रहा होता। मैं जिस तरह सॉरी फवाद ने कहा कि अच्छा लगता है इस चीज़ को और कि हम अपने से ऐसे बंदे से पूछे, हम although we suppose I am a highly qualified, जैसा इरम क्वालिफाइड हैं, और उनको अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो वो इस चीज़ पे अटकना उनकी ईगो हो जाएगी या मेरी ईगो हो जाएगी कि यार मैं ये चीज़ अगर मुझे नहीं आ रही तो मैंने किसी से पूछनी नहीं है, मैंने जाहिर भी नहीं करनी कि मुझे नहीं आ रही है और मैंने अब उसको बताना भी है, तो वो मेरी ईगो है जो मुझे फोर्स कर रही है कि you don't have to ask this person, और वो क्या कह रहा होगा कि इसको सब कुछ। अच्छा, हमारे दिमाग में एक और चीज़ क्या आ रही होती है उस टाइम पे कि जब मैं उससे ये चीज़ पूछूंगी तो वो क्या सोच रहा होगा मेरे बारे में, He'll think कि मुझे पता ही नहीं है, मुझे कैसे नहीं पता हो सकता, मुझे तो हर चीज़ों का पता है। जी इरम,
जी, मैं ये कहना चाह रही थी कि एक्चुअली हमारे जो मोस्टली लोग हैं वो लोग एक बॉक्स में रहते हैं और आउट ऑफ the box वो नहीं सोचते।
आवाज कट गई इरम आप।
The thing is like, आवाज आ रही?
जी आ गई।
ठीक है, तो मैं ये कह रही थी कि जिन लोगों को, जैसे कि मेरी अपनी औलाद मुझे कहती है कि मामा आपको तो ये आता ही नहीं है, आप बड़ी जो है ना बिजनेस डेवलपमेंट पर बनी हुई है, तो मैं उनसे बजाय लड़ाई करने के या उनको डांटने के, नहीं मैं मदर हूँ तो तुम्हें ऐसी बात नहीं करनी, मैं उनसे कहती हूँ यार मुझे नहीं आता तुम सिखा दो, ठीक है। तो ये मैंने सीखा कि जब आप किसी दूसरे को फ्री हैंड देते हैं तो उससे आप कुछ सीख भी सकते हो, उसको भी कॉन्फिडेंस आ रहा होता है और हमें भी कॉन्फिडेंस आ रहा था। 25 चीजें ऐसी होती है जो जुल्करनैन अली हैदर बैठे हुए मैं बन जाती हूँ, मुझे नहीं आता यार मुझे जरा सिखाना, तो <laughs> जुल्करनैन सिखाता है। So that's what it is.
हर किसी के दिमाग के सीखने की एक कैपेसिटी होती है। थोड़ा सा Topic से साइड पे हो रही हूँ।
Yes.
हर किसी के दिमाग के सीखने की, हर किसी के कोई काम करने की एक कैपेसिटी होती है। हर कोई हर कुछ काम नहीं कर सकता, ठीक है। ये हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए बहुत जल्दी। मैंने भी इसको बहुत लेट एक्सेप्ट किया कि मैं हर काम कर सकती। पहले यही होता था कि हाँ जी मैं I can do anything, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पता चलना शुरू हुआ, अवेयरनेस हुई, मतलब ज़ाहिर बात है, जैसे जैसे आप दुनिया के साथ काम करना शुरू करते हो, उठना बैठना शुरू करते हो, आपको समझ आना शुरू होता है कि you can not do everything. जब तक आप दिमाग में ये रखते हो कि मैं ये कर सकता हूँ और मैं हर कुछ कर सकता हूँ, और इसी के करने के पीछे पीछे आप अपने नुकसान करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि वो हर दिमाग की एक कैपेसिटी है, हर दिमाग 100% नहीं हो सकता। अगर कोई आर्टिस्ट है तो वो आर्टिस्ट हो सकता है, वो पायलट नहीं हो सकता। और ये भी हो सकता है कि अगर कोई पायलट है तो आर्टिस्ट अगर बन भी गया तो वो बेस्ट कुक नहीं हो सकता। हर कोई हर काम नहीं कर सकता, ये हमें बहुत जल्दी समझ लेना चाहिए। लेकिन ये समझने के लिए भी आपका दिमाग, अगर आप अपने दिमाग को कंट्रोल करेंगे तो आप वहां तक जाएंगे। अगर वो इसी आईने के अंदर है कि भाई मैं ही मैं हूँ, वो जो बॉक्स है, मैं कहती हूँ कि जब ईगो का मैटर होता है उस टाइम पे वो एक आईना हो जाता है जिसमें आप अपने आप को देखते हो और सिर्फ आप ही आप दिख रहे होते हो और कोई दिख नहीं रहा होता। जब आपको कोई और दिखेगा ही नहीं, ना अपने से छोटा ना अपने से बड़ा, तो फिर आप किस तरीके से उसका बॉक्स को तोड़ोगे? तो you have to actually break that box. आपने उससे निकल के सोचना है, दुनिया को ऑब्जर्व करना है, अपने आप को सुपीरियर नहीं करना, सबको बराबर लेके चलना है। बच्चे से भी, जैसे अभी इन्होंने कोट किया, आपको बच्चा भी सिखा जाता है। I have served 5 years in Montessori, जो बच्चे प्री वन होते हैं, I have spent 5 years there because मैं अपनी एजुकेशन फिनिश कर चुकी हुई थी और उस टाइम पे ऐसा हिसाब था, बिजनेस अभी स्टार्ट नहीं किया था, लेकिन उस टाइम पे ऐसा दिमाग था कि भाई मुझे तो सब कुछ आता है, I can do anything. लेकिन मुझे उस चीज़ का एहसास हो गया था कि ये मेरे में एक गलत एक चीज़ आ रही है, एक नेगेटिव थॉट आ रही है। What I did, I after my MBA and everything, मैंने फ़ौरन से अपने आप को स्विच किया टूवर्ड्स मॉन्टेसरी, ताकि मैं अपने आप को उन बच्चों के अंदर रखूं और अपने आप को, अपना पेशेंस लेवल प्लस अपने आप को उनके साथ थोड़ा सा बड़ा करूं, ताकि मैं इससे जो मेरा एक एग्रेसिव और एंगर और मैं I am the one, वो चीज़ मेरी ख़त्म हो सके। And trust me for those 5 years, ये जो जितना भी अब सारा सिलसिला है, ये वो उन 5 सालों की बेस है, मेरी पढ़ाई की बेस नहीं है। जो 5 साल मैंने प्री वन बच्चों के साथ गुजारे हैं, whatever I am today, पढ़ाई तो what ever is there, वो तो एक आंसर है ही है, लेकिन वो जो उनसे सीखना, उनको देखना और उनके मुताबिक जाके, उनके फुटस्टेप्स पे जाके उनको सिखाना, वो ही आज जहाँ पर मैं खड़ी हूँ, वो मैं उधर से ही आई हूँ।
मुझे पढ़ाई ने बहुत सुपीरियर बना दिया था, दिमाग खराब कर दिया था कि मैं ही कर सकती हूँ और कोई नहीं कर सकता। To break that ice I did this thing. आप लोग भी देखें कि क्या आप लोगों का ये बहुत मुश्किल होता है अपने आप को मानना कि मेरे में ईगो है, क्योंकि ये भी हमारी ईगो ही है जो हम लोगों को मना कर रही होती है कि नहीं है, हमें नहीं है, हम ऐसा कुछ नहीं करते। आप देखें आपके एक्शन से क्या आपके 5-6 जो घर के मेंबर्स हैं, are they happy? क्या उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं? Are you too much bossy? उस चीज को आप सोचें, पहले सोचें और फिर उसके ऊपर working. Ji Iram, I am sorry, I have to take Safia first, फिर आप काफी देर से उन्होंने हैंड रेज किया हुआ है। सॉरी सफिया।
That's okay. मेरे ख्याल से जो ईगो होता है वो एक ब्रिज है, एक सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ रिस्पेक्ट और ओवर कॉन्फिडेंस के बीच में।
ऐसे
तो जब हम, और क्योंकि कोई भी कितना भी पढ़ा हो, कितना भी PhD क्यों ना किया हो, लेकिन सब कुछ, सारे नॉलेज एक साथ नहीं आ सकती है एक इंसान में। तो एवरी टाइम, एवरी एज में आपको जाके सीखना ही होता है।
नहीं आ सकता
कभी कभी बड़े सिखा जाते हैं, कभी कभी कोई ऐसा अननोन लोग सिखा देते हैं, कभी आपका एक्सपीरियंस सिखा देता है। तो आपको बस सीखने, ये नहीं सोचना चाहिए कि हमको चीज़ नहीं आ रही है तो ये शेम है। हम किसी भी एज में, किसी भी टाइम पे कुछ भी सीख सकते हैं, किसी से भी। और अगर हमारे अंदर ये आता नहीं, oh I am perfect for myself, तो वो फीलिंग ईगो है। तो उसको हम ब्रेक नहीं करना चाहते हैं।
बिल्कुल।
वो किसी से भी हम सीख सकते हैं, किसी टाइम भी सीख सकते हैं, no barrier for education time, किसी से भी हम सीख सकते हैं। So thank you for timing, your timing.
Okay ji Zulkarnain.
Ma'am, ego के बारे में बताना था कि ईगो का ये मतलब है कि जो आपके ब्रेन में चीज़ें वगैरह चल रही होती है, जो जो आप सोचते हैं उसको आप हैंडल कैसे करते हो कि मैं अगर मेरे अंदर कोई नेगेटिविटी या कोई ऐसी जो ज़हन में ख्याल आते हैं उसको मैंने पॉजिटिविटी कैसे कन्वर्ट करना है ताकि मैं अपने आप को ग्रो करूँ। ज़ुल्करनैन दुनिया में एक ही है और ज़ुल्करनैन ने दुनिया में कुछ करना है तो उसने पॉजिटिविटी होना है तो वो आगे ग्रो करेगा, वरना नहीं करेगा। और कुछ करने के लिए कुछ इल्म लर्न करना सीखेगा, लोगों के साथ बातें करेगा, काम करेगा और दूसरों को शेयर करेगा अपना नॉलेज, जिससे मेरी ईगो भी पावर माइंड सेट होगी और काम भी बहुत अच्छा होगा और अगला भी समझेगा कि ज़ुल्करनैन के अंदर एबिलिटी है कि वो सिखा भी सकता है और अगले को ग्रो भी करवा सकता है, जिससे हम दोनों से चीज़ें लर्न कर सकते हैं और हमारी लाइफ में बहुत सी बेनिफिट्स भी आते हैं। जैसे कि जो मेरे अंदर एबिलिटी आई है, अब वही एबिलिटी हमारी फैमिली के अंदर कन्वर्ट हो रही है।
चलो ठीक है, अच्छी बात है जी। Sorry Iram, you have raised your hand.
जी, मैं कह रही थी, जैसे आपने बिजनेस की बात की कि जी आपने पढ़ाई की और पढ़ाई ने आपको the degrees make you more egoistic, ठीक है, तो
Yes, it made me more egoistic because answer क्या था, आंसर क्या था, मैं आपको बताती हूँ आंसर क्या था।
yes sometime
मेरे में एक चीज डेवलप हो गई थी कि I am the first one who have gone for this far for the business studies. फिर उसके बाद फैमिली का भी एक था कि हाँ जी, I am the only one who have done this thing. फिर बड़ा भी बढ़िया भी काफी था कि हाँ जी, I am the eldest one. तो वो ये चीजें सारी कंबाइन होके बॉसी एक चीज क्रिएट होने लग गई थी, हो गई थी इनफैक्ट बहुत सारी। वो जिसे कहते हैं ना कि कोई चीज दिख नहीं रही थी, वो दिखना शुरू। ये मुझे आफ्टर my studies ये चीज मुझे फील हुई।
बिल्कुल,
जी जी, सॉरी, आप कंटिन्यू करें।
जब मैं आपसे यही शेयर करने लगी थी, जब मैं आईबीए गई और आईबीए में I got selected around कोई एक यूनाइटेड नेशंस का प्रोग्राम था विमेन एक्स के नाम से, और पाकिस्तान से 70 खवातीन सेलेक्ट हुई थी। मैंने भी वो टेस्ट दिया था और मैं भी उसमें से लकीली उसमें सेलेक्ट हुई। United Nations trained us into business, entrepreneur business management, ठीक है। जब वो कोर्स किया तो फिर दिमाग आठवें आसमान पे चले गए। सात आसमान नॉर्मल होते हैं और आप आठवें पे चले जाते हैं। होता ये है कि जब आपको हर वक्त लोग आपकी अप्रिसिएशन, because जब हम वहां गए तो तब मेरा कॉन्फिडेंस लेवल पहले ही अच्छा था और जाते साथ ही पूरे का पूरा 10 हो गया, 1 से 10 के स्केल पे। उसके बाद जब टीचर्स ने अप्रिसिएशन करना शुरू किया तो फिर आप ओवर कॉन्फिडेंस वाले लेवल पे चले गए। जब आप वहां चले गए तो आपने सोचा बस मैं तो अब जो है ना I can just nail it, मैं अभी जाऊंगी और ऐसे काम हो जाएगा। फिर जब मैंने पहला काम शुरू किया जब, तो पता चला कि बहन ये तो सिर्फ कॉलेज की बातें थी, आईबीए की बातें थी, वापस आ जाओ औकात पे और काम शुरू कर दो सीखने का। तब ये that was the first time I felt like that. So मैं आपकी बात को कैरी ऑन करते बिजनेस में भी जब भी कोई भी वेंचर होता है तो नेवर गेट ओवर कॉन्फिडेंस। और ईगो ये होती है कि अच्छा उसने मुझे उठ के सलाम नहीं दिया, मैं भी अगली दफा जब ऑफिस में आएगा वो ऐसे बात नहीं करूंगी। तो the thing is like ये चीज ना ये नेगेटिव उसमें आ जाती है। मेरे ख्याल से हमें राइवलरी नहीं करनी होती है, हमें लोगों से नेटवर्किंग करके काम से काम निकालना होता है। This is what business runs on, I guess. तो यही मुझे कहना था अभी। Thank you.
अच्छा, अब मैं आपको एक और डायमेंशन दिखाती हूँ। आपको पता है कि आपकी ये जो इगोइस्टिक नेचर होती है, ये आप में तो डेवलप होती होती ही है, लेकिन lack of your parents attention ये ईवल साइड पे भी चली जाती है। Do you know this? We all are parents here. हम सब जो हैं वो पेरेंटहुड पे ही हैं मोस्टली लोग। और होता ये है कि अगर कोई, अब again I am gonna quote myself, जब कोई बच्चा आपका थोड़ा सा आउटस्टैंड मतलब एजुकेशन में आपके साथ अच्छा चल जाता है, उसके अलावा वो आउटस्पोकन भी होता है, कॉन्फिडेंट भी होता है, तो वो एक चीज़ जो हमारे पेरेंट्स गलत कर देते हैं वो ये कर देते हैं कि उसको कुछ तो खुद हम आसमान पे चढ़ जाते हैं, कुछ वो चढ़ा देते हैं, वो बहुत गलत हो जाता है। क्योंकि बजाय इसके कि आप अपने बच्चे को ये कहें कि ठीक है, you have done this thing, there are other things to do as well, आप उसकी जो उसकी कामयाबी होती है उसको इतना प्रेस कर देते हैं कि वो बच्चा अपने आप को, वही बात है कि वो तोप समझने लग जाता है। जिस तरह अभी इन्होंने कहा, हमने ये बात, इरम इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगी कि वो अप्रिसिएशन और वो सब चीज़ें कहाँ से आ रही थी? सबसे पहले आपके घर से आ रही थी, आपके इमीडिएट रिलेटिव्स, वो wow she had done this thing, wow okay जबरदस्त, वो जो ये वर्ड्स यूज हो रहे होते हैं, ठीक है वो आपको कर रहे होते हैं, आपके आगे पीछे जो मिल रहे होते हैं, it's not, I am not saying कि ये गलत बात है, लेकिन सबसे बड़ा हाथ आपके इमीडिएट रिलेटिव्स या आपके फैमिली मेम्बर्स का होता है, ताकि आपको वो थोड़ा सा खींच के ज़मीन के साथ लगाई रखें कि हाँ जी ये ठीक है, ये बात हो रही है, लेकिन ये इसको अपने अना का मसला नहीं बनाना। Don't go towards the ego कि आप फिर वो आपको कोई और दिखे ही ना। इस चीज़ का जो सबसे बड़ा एक हाथ होता है हमें इस पॉइंट तक लाने का, हमारे इमीडिएट जो हमारे आगे पीछे होते हैं। अब होता क्या है कि एक को तो हमने चढ़ा दिया, एक के तो पतंग हमने चढ़ा दी, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, यही सब कुछ करता है, यही आगे जा रहा है, यही कर रहा है। जो दूसरा होता है वो बेचारा डिप्रेस होने लग जाता है, जो बेचारा थोड़ा सा मीडियोकर होता है हमारी तरफ, मीडियोकर जो होता है वो डिप्रेस होने लग जाता है। वो डिप्रेस होते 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 वो अपने आप को कुछ समझता ही नहीं है, उसको उस दंदल उसको निकालते नहीं है और जिसको चढ़ा दिया उसको आसमान पे बिठा देते हैं। ये चीज, ये जो जितनी भी हम टॉपिक्स डिस्कस करते हैं ये सारे इसी पे बेस कर रहे हैं कि हमने बीइंग पेरेंट्स खुद को ठीक करना है ताकि हमारे बच्चे भी जो हैं या हमारी जनरेशन हैं वो आगे से एक प्रॉपर उसके साथ उनको पता हो कि this is wrong and this is right. हम ही उन चीज़ों में इतने फंसे होते हैं अक्सर औकात। ये जो हमारे में कॉन्फिडेंस आता है ये हमें हमारे पेरेंट्स या हमारे बड़े ही हमें दिलाते हैं, वही हमें लेके आते हैं इस चीज़ के ऊपर कि हाँ जी आप कॉन्फिडेंट हैं, ठीक है। Confidence is something else, over confidence is something else.
जब आप उसको एक लेवल पे ले आएंगे तो उसके बाद तो उससे ऊपर ही जाएगा ना, नीचे तो नहीं आएगा। लेकिन उसको ऊपर जाने के लिए भी आपने उसको गाइड करना है कि this is good and this is bad. उसको इंटरप्ट करना है, भले वो आपका वो क्या कहते हैं, अभी एक भाई ने यहाँ पर बात की कि मेरा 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 सोना और तुम्हारा लोहा, भले वो औलाद आपकी सोना है लेकिन आपने उसको लोहा भी बताना है। समझ आ रही है आपको? किसी का कोई क्वेश्चन या कोई बात यहाँ पे शेयर करना चाहता हूँ? जी तलहा।
मैम, जिस तरह से भी आपने बताया कि हर यानी कि हमारे पेरेंट्स भी इस चीज़ में आ जाते हैं कि ईगो में आ जाते हैं, इसी तरह से मैं भी अपनी यानी कि लाइफ में जो है मेरे साथ मेरी आंटी हैं, उन्होंने यानी कि उनके जो हैं बेटा, उन्होंने BSCS किया है। सो मेरी मम्मा उनसे मिली हैं तो उन्होंने पूछा कि आपका बेटा क्या कर रहा है। मेरी मम्मा ने बताया कि उसने MPhil complete किया है, प्रोजेक्ट्स वगैरह में यानी कि चल रहा है। उन्होंने कहा क्या बस MPhil? हालांकि उनको इस चीज़ का पता नहीं है कि MPhil से यानी कि एक बड़ी डिग्री है BSCS से, बट नहीं, प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, कोई बात नहीं, हो जाएगा, चलें कोई नहीं। हमारे बेटे ने तो BSCS कर लिया, वो तो आसमान पे बैठ गया, उसने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर ली है। सो my mummy says के वो ऐसे कह रही थी, मैंने कहा कोई बात नहीं। सो इसी भी मेरे ख्याल से ये हसद और ईगो एक इनका भी आपस में कनेक्शन है। इंसान सुनता है जब, जी
सबका कनेक्शन है।
जी, जब इंसान
डिप्रेशन,
सुनता है कि हाँ इसके बेटे ने ऐसे कर लिया, नहीं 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 नहीं, मेरा बेटा तो जो है एंजल है, बस बात खत्म है, आपका बेटा कुछ भी नहीं है, बस बात खत्म। सो यही मेरा यानी कि एक्सपीरियंस है लाइफ में।
ये हम लोगों को ही सीखना है, हम लोगों ने ही ये आगे पास ऑन करना है। ये जो सारी चीजें हैं ये हमारी सोच में ही है, सोच, दिमाग। जी फरहाना
असेसमेंट लिंक शेयर कर दूं?
जी कर दें please, thank you very much for that.
okay.
ये सब चीजें राइट, ये मैं अपने पेरेंट्स को भी गलत नहीं कहती हूँ कि हमारे पेरेंट्स गलत हैं, नहीं गलत नहीं, एक्चुअली उन्होंने देखा ही ये है। We are the extremist form of our parents, whatever our parents are, we are one step ahead. समझ आ रही है आपको? हम लोग अपने ही पेरेंट्स के एक्सट्रीमिस्ट फॉर्म होते हैं। जो अपनी मदर अपने फादर को हम करता देख रहे होते हैं वो तो हमें पता ही होता है, हम उससे एक कदम आगे होते हैं, बजाय इसके कि हम ये सोचें कि क्या सही था क्या गलत था, क्या वो इसको सही तरीके से प्रैक्टिस उनकी सही थी या गलत थी। नहीं, क्योंकि पेरेंट्स ने ऐसे किया हम भी करेंगे और बल्कि उससे एक कदम और आगे होकर दिखाएंगे। आयशा, आपने हैंड रेज किया था बेटा,
मैम मेरी आवाज आ रही है?
सॉरी आयशा,
मैम मेरा क्वेश्चन
मुझे समझ नहीं आई आयशा क्या बात कर रही है।
मैम मेरा एक क्वेश्चन है।
क्वेश्चन है, कुछ समझ नहीं आ रही क्या बोल रही। तलहा क्या बात कर रही है आयशा?
मैम वो कह रही है मेरा एक क्वेश्चन है।
बोलो ना भाई, पूछो
मैम,
पूछो आयशा।
मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हम कोई अगला बंदा हमें कहे कि हम इस जगह गलत हैं, इसलिए यहाँ पे सॉरी कहना चाहिए, लेकिन हम अपनी जगह ठीक हो, हम कहें हमें सॉरी नहीं कहना चाहिए, लेकिन अगला बंदा एटीट्यूड में और ईगो में ले जाए, लेकिन हमारे लिए वो एटीट्यूड ईगो ना हो, तो उसमें क्या करना चाहिए?
Your question is कि आपको कोई फोर्सफुली कहे कि you have to say sorry but you know it's not, it's wrong, और आपको सॉरी नहीं करना चाहिए लेकिन फिर भी वो आपको फोर्स कर रहे हैं, यही क्वेश्चन आपका?
मैम जी, उसकी नज़र में हमने गलत किया, लेकिन हमारी नज़र में हमने ठीक किया, बिल्कुल जो किया।
अच्छा, यहाँ पर मैं आपको आयशा एक चीज़ बताती हूँ। हमारा कोई भी एक्शन जो होता है वो हम या कोई भी किसी के अगेंस्ट इंटेंशनली अगर कोई आपने गलत काम नहीं किया तो आप किसी की बुराई नहीं कर रहे होते, लेकिन हर किसी का ओपिनियन डिफरेंट हो सकता है। सपोज मैं ये स्क्रीन के सामने बैठी हूँ, मुझे सब चीज़ें सीधी दिख रही हैं, सही दिख रही हैं, लैपटॉप की स्क्रीन है या LED screen है, what ever it is. मेरे साइड पे जो मेरे नेक्स्ट बैठा हुआ है उसको वो व्यू प्रॉपर नहीं आ रहा, लेकिन व्यू वो भी उस चीज को देख रहा है, उसका व्यू डायगोनल है, मेरा स्ट्रेट है, उसका डायगोनल है। I am just giving you an example. वो जो डायगोनल है वो देख तो वो भी रहा है लेकिन उसको स्ट्रेट तो नहीं दिख रहा। जो चीज आपको दिख रही है क्या पता वो उसको डायगोनल एंगल्स की वजह से उसको वो वैसी क्लैरिटी के साथ ना दिख रही हो। ठीक है, मैं कह रही हूँ कि हाँ जी पिक्सल फ्री पिक्चर है, वो कह रहा नहीं थोड़े पिक्सल हैं। अब ये कॉन्फ्लिक्ट आ गया ना हमारा, एक ही स्क्रीन है, एक ही जगह पे बैठे हुए हैं, लेकिन क्या चीज है कि मैं स्ट्रेट देख रही हूँ, वो डायगोनल थोड़ा सा साइड पे बैठ के देख रहा है, उससे अगला जो है थोड़ा सा और साइड पे होकर देख रहा है। देख हम एक ही चीज है लेकिन हर किसी के देखने का अंदाज डिफरेंट है। मुझे वो पिक्सल्स दिख रहे हैं, मैं कह रही हूँ कि स्क्रीन के अंदर पिक्सल्स, सॉरी मुझे पिक्सल्स नहीं दिख रहे हैं, मुझे क्लियर स्क्रीन दिख रही है क्योंकि मेरा एंगल भी ठीक है, लाइट भी ठीक है, everything is fine. The person who is sitting next to me, वो थोड़ा सा उसका एंगल डिफरेंट हो गया, अब स्क्रीन मेरे सामने है, वो थोड़ा सा साइड पे है, उसको साइड से नहीं दिख रहा था, नहीं थोड़ी स्क्रीन थोड़ी सी साइड पर निकल गई है, राइट। अब वो भी गलत नहीं है और आप भी गलत नहीं हो, ठीक है। इसी तरीके से जो आपका क्वेश्चन था कि you think that you are wrong right but he is saying whatever the person is saying कि you are wrong, तो आपको देखना है कि एक्चुअली किसका इंटरेस्ट या किस चीज का जो क्या कहते हैं उसको, क्या चीज उसमें ज्यादा है, लाइक जो भी बात हो रही है जिसके ऊपर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है उसमें से बुराई कितने परसेंट है और इसकी अच्छाई कितने परसेंट है ओवरऑल। आपने तो अपना कह दिया ना कि नहीं I was right, मैंने गलत नहीं किया, लेकिन जो अगला पर्सन है उसको वो गलत लग रहा है और वो आपको अपॉलॉजी के लिए बोल रहा है, आपने देखना है कि क्या वो वाकई अगर ये मेरे साथ हो तो ये अपॉलॉजी के लायक है कि नहीं है। अगर वो आपको अपने पे लगता है कि अगर यही चीज़ ये करेगा और मुझे इससे माफ़ी मंगवानी है तो फिर you are wrong. और अगर आपको लगता है कि नहीं, अगर ये ही काम वो मेरे साथ करे तो मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो then you have to stay on your decision. लेकिन आप उसको एक्सप्लेन करें कि मेरे लिहाज से ये ठीक था या ठीक है, but it is wrong from you think it's wrong, तो I am saying sorry but it was right for my end, ताकि आपकी भी रह जाए, उसकी भी रह जाए और आप लोगों का कॉन्फ्लिक्ट सॉल्व हो जाए। वो भी राजी, वो भी राजी, आप भी राजी कि मुझे लगता है कि ये ठीक है, but I am saying sorry because you think it's wrong.
ठीक है मैम।
और अगर आपको पता चल जाए कि आप गलती पे हैं तो आप सबसे पहले उसको सॉरी बोलें, because माफ़ी मांगने से कोई छोटा बड़ा नहीं होता, इनफैक्ट बड़ा ही होता है, उसकी और होती है कि हाँ जी इसने खुद से बढ़ के आगे सॉरी कर दिया। लेकिन अगर आपको लगता है कि ये चीज़ जायज़ चीज़ है, ये बिल्कुल ऐसे होना चाहिए था और उसको नहीं समझ आ रही, तो आप उसी की बात उसी पे कर दो कि मुझे पता है कि this is right but you think it's wrong, so I am sorry if you feel like this. समझ आई?
यस मैम, आ गई।
और ये हमारी Life के हर पॉइंट पे, it's not saying कि कोई सॉरी आपको कहने को कह रहा नहीं, हर पॉइंट पे कदम कदम पे ऐसी सिचुएशंस क्रिएट होती हैं जहां पर आपको, जिसे आप कहते हैं ना, अपनी ईगो मारनी पड़ती है, अपने आप अपनी मैं मारनी पड़ती है।
Thank you.
अब जिसने आपने कहा कि I am right but he is saying you have to say, he or she is saying you have to say sorry, तो आपको यहाँ पर एक्चुअली अपनी ईगो मारनी है कि okay fine I am right, तुम कह रहे हो कि मैं गलत हूँ तो I am sorry but I think I am right. आपने सॉरी भी कर दिया और उसको समझा भी दिया कि आप इसके ऊपर सोचें, ये सही भी हो सकता है, लेकिन मैंने आपका तकाजा पूरा कर दिया। मुकद्दस,
ठीक है।
कोशिश करो, छोटी सी लाइफ है हमारी, छोटी सी लाइफ है, 65 70, आजकल कौन 100 ईयर्स पे जाता है, बहुत छोटी सी लाइफ है। कम से कम कॉन्फ्लिक्ट्स बने, कम से कम। जहां पर आपको लगता है कि मेरी एक दफा स्टेप बैक करने से, भले मैं सही राइट स्पेस पे हूँ, एक दफा स्टेप बैक करने से मामला जो है वो कॉन्फ्लिक्ट पे नहीं जाएगा, अवॉइड कॉन्फ्लिक्ट्स। जैसे जितने आपके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स आते हैं ना, फैमिलीज में भी आते हैं, फ्रेंड्स में भी आते हैं, मियाँ बीवी में भी आते हैं, learn how to step back.
एक स्टेप पीछे करने से अगर आपका कॉन्फ्लिक्ट बच जाता है तो stay on the back step. कोई जरूरत नहीं आगे बढ़ के कोई बात करने की या आगे बढ़ के कोई चीज एक्सप्लेन करने की, कोई जरूरत नहीं है। Step back. Again ये आपकी ईगो ही होती है जो आपको कहती है नहीं मैं ठीक हूँ, मैं ये भी करूँ, और फिर उसमें आके आप इतनी सी बात कर जाते हैं जिसका कोई जवाब भी नहीं होता। जी मुकद्दस, सॉरी आपको मैंने बुला के फिर बात शुरू कर दी।
क्वेश्चन यही था कि हम इसको ओवरकम कैसे कर सकते हैं, कैसे हम इसको खत्म कर दें अपने अंदर से।
खत्म नहीं हो सकती और ना ही करने की जरूरत है, because आपने अपने आप अपने इस दुनिया में रहना है एक हद तक, जहां तक जरूरी है वहां तक आपने अपने आप को स्टेबल रखना है, कॉन्फिडेंट रहना है कि हाँ ये मैं काम कर सकती हूँ, but over confidence is wrong, उस तक नहीं पहुंचना। ये बहुत बारीक सी लकीर होती है, you step very easily, आपको पता भी नहीं चलता कब आप कॉन्फिडेंट से ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हो। तो वो आपने ओवर कॉन्फिडेंस की तरफ नहीं जाना, अपनी सिचुएशन को असेस करें कि हाँ जी ये मैं कर तो सकती हूँ। आप ये नहीं कर सकते हो कि अब this is the session, जिस वक्त मैं सेशन ले रही थी मेरे दिमाग में बिल्कुल भी नहीं था कि how I will deliver the session, हालांकि मैंने पूरी तैयारी की हुई है, I have notes everything, लेकिन फिर भी एट the end था कि माइट बी मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कोई एग्री करता है कि नहीं करता। और अगर मैं कहती नहीं मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बेस्ट है, मैंने तो ये आज देर वहाँ साढ़े आज तो मैंने बोलना ही बोलना है, मैंने स्लाइड्स देनी है, I prepared my slides, I do have slides, मैं वो आपको शो करके आपको फोर्सफुली बोल भी सकती थी, बता भी सकती थी कि these are the lines and I am reading it for you, ताकि आप उसको खुद सोच लो। मैंने आज वो नहीं किया। मैंने क्या किया, मैंने स्लाइड्स को अपने पास ही रखा, आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया, उसमें से पॉइंट शेयर कर ले लेके मैंने आप लोगों को इन्वॉल्व किया ताकि आप लोगों का व्यू भी मेरे पास आए, ताकि मुझे अगर if I miss something या मैं कोई चीज मिस कर रही हूँ तो मुझे आपसे मिले। और आप लोग भी जो अभी तक बैठे हो डेफिनेटली आप लोग अपनी पोजीशन को असेस कर रहे हो और रेडी हो इस चीज के ऊपर कि I am gonna ask anyone, या आप यहाँ पर खड़े होकर आप अपना व्यू दो। उससे क्या होता है कि आप ओवर कॉन्फिडेंस की तरफ नहीं जाते हो। मैं नहीं गई, thanks God मैं नहीं गई, नहीं तो मैं इसके ऊपर पटाख आपके सामने पेजेस रख देती, पढ़ देती और कहती this is ego, this is not ego. Ego is आपको अपने आप को एक लेवल पे रखना है, उससे ऊपर नहीं जाना जहां पर और लोग बॉदर होने लग जाए। ये आपने ध्यान रखना है, कोई नहीं रख सकता। गलत गलत।
जी, मेरा पॉइंट था कि जैसे कि सफिया ने और आपने भी कहा कि ego is कॉन्फिडेंस और एक ब्रिज है कॉन्फिडेंस एंड ओवर कॉन्फिडेंस के मिडल में। I think low confidence जो है वो भी एक ईगो की स्टेट होती है। समटाइम हालात की वजह से आप में कॉन्फिडेंस लो हो जाता है और आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो वो ईगो फिर आपके आगे आ जाता है कि लोग क्या कहेंगे कि ओ ये काम कर रहे हो तो।
ऐसे True it is.
Hello ji, तो वो फियर जो होता है लोगों का, ये बहुत सारे लोगों में आता है कि लोग क्या कहेंगे, दोस्त क्या कहेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, और वो आगे बढ़ने से उनको रोकता है।
जी जी
वो भी एक ईगो की स्टेट ही है आपकी।
बिल्कुल
और समटाइम अगर आप अचीव कर लेते हो उन सारी चीजों को तो आप भी ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हो। तो उसको ओवरकम करने के लिए अगर ओवर कॉन्फिडेंस हो तो मुझे जो एक्सपीरियंस, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, उसमें मुझे ये होता है कि आप जब भी कोई काम करने लगो कुछ भी है तो अपनी इंटेंशन, नीयत को चेक कर लो कि why I am doing it, for who I am doing it.
ऐसे हाँ, अपने लिए कर रहे हो या किसी के लिए कर रहे हो?
तो अगर आपकी नीयत जी, अगर आपकी नीयत ये है कि मैं तो फॉर सेक ऑफ अल्लाह के लिए कर रही हूँ ये काम, जो भी है, हेल्प है, कुछ भी है, कहीं पे भी है, तो आपका वो एक जो वो होता है काम का क्वालिटी होती है वो भी बेहतर हो जाती है। और आप एक्सपेक्ट नहीं करते दूसरे बंदे से कि ये इससे कोई उम्मीद लगा के बैठ जाए या कुछ हो गए, तो वो भी वहां पे आप एक आराम से करके निकल आते हो। लोग कुछ भी कहें, अच्छा कहें, बुरा कहें, जो भी है, लेकिन आप बिल्कुल सेटिस्फाइड होते हो। तो इस तरह से भी ओवरकम किया जा सकता है अपनी, मतलब अगर ओवर कॉन्फिडेंस है कि ईगो की वो स्टेट है, अगर लोअर है तो I think वो जो फियर होता है हमें उसको मारना होता है। तो लोग क्या कहेंगे, लोग कुछ नहीं कहेंगे, वो आप जो करना है आपको, आप वो स्टेप कर दें। तो मुझे तो इसमें बहुत हेल्प मिली और मैं इन दो रूल्स को लेके ही साथ आगे चलती हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक हो रहा है। अगर किसी को ये चीज
लो, मैं आपको एक चीज बताती हूँ, लोग क्या कहेंगे, लोगों का काम है बातें करना। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये जनरल फ्रेज है। लोग क्या कहेंगे, लोगों का तो काम है बातें करना। आपने क्या करना है वो आप सोचें कि आप जो कर रहे हैं क्या वो वाकई ही सही डायमेंशन में है या नहीं है। लोगों के लिए करोगे तो फिर ये तो जाहिर बात है, आप लोगों के लिए कुछ अचीव करोगे, वो आपको प्रेस करेंगे और आप आठवें आसमान पे। सीधी सी बात है,
हाँ, नहीं वो इसलिए कि वो आप कई दफा आप करना चाहते हो कोई काम लेकिन आप आगे नहीं बढ़ पाते हो, तो वो भी एक छोटी सी हेयर लाइन, एक ईगो की ही स्टेट होती है जो आपको आगे नहीं बढ़ने देती कि लोग क्या कहेंगे।
करना वो है।
अच्छा मैं ये यहाँ से स्टार्ट करूं, तो I think मेरे नजर में ये भी एक ईगो ही है कि अब जब आपका कॉन्फिडेंस लो हो जाता है।
है बिल्कुल है, कॉन्फिडेंस जब लो होता है तो वो एक्चुअली आपका, मैंने एक चीज़ आप लोगों से शेयर की थी, कॉन्फिडेंस लो तब होता है जब आपके दिमाग में नेगेटिव थॉट्स आने शुरू हो जाते हैं। नेगेटिव थॉट फर्स्ट जो आप बात करें लोग क्या कहेंगे, it is a negative thought.
नहीं, ये तो एक फियर है ना, ये तो लोगों का एक फियर होता है ना कि नहीं,
आपने जी मैं बता रही हूँ ना, वो फियर कहाँ से आता है, वो फियर कहाँ से आता है? वो फियर आप जब आप अपने आप को उस काबिल नहीं समझ रहे होते जो आप कर सकते हो, फियर वहीं से आता है ना। फियर ऐसे तो नहीं कि किसी ने बीज डाल दिया। एंजाइटी जो होती है वो क्या होती है, वो फियर ही होता है। उसको एंजाइटी क्या होती है कि आपकी फियर की ही एक फॉर्म है। आप कुछ भी करने लगते हो तो आप उसके 100 किस्म के नेगेटिव एस्पेक्ट्स को सोचना शुरू कर देते हो। प्लस ये सबसे बड़ी चीज होती है, मैंने ये कर दिया तो ये हो जाएगा, ये हो गया तो फिर लोग क्या कहेंगे, मतलब आपको ये डर होता है कि लोग क्या कहेंगे, आपको ये नहीं पता होता कि आप कर सकते हो, वो आपको आगे बढ़ने ही नहीं देता। अगेन जो आप बात कर रहे हो कि it's a form of ego, actually ये जो हमारे दिमाग की जितनी भी बातें हैं ना, ये सारी एक दूसरे के साथ लिंक्ड है। Negative thoughts, ego, आपके कंपेयर अपने आप को करना, डिप्रेशन, एंजाइटीज, ये सारी चीजें एक दूसरे के साथ लिंक है। आप ये एक्सप्लेन करने का मकसद ये होता है कि आप उस एक एक चीज का बीज अपने अंदर से निकालना शुरू कर दें। आप एक चीज को ओवरकम करें और फिर देखें कि अच्छा ये मैंने खत्म किया तो आगे से दूसरी भी तो आ रही है, उसको भी मैंने क्लियर करना है। तो ही जाके आप अपने पूरे दिमाग के साथ एक फुल, जिसे आप कहते हैं कि now I am not the 100% person, मैं अभी भी काफी ऐसे मसाइल होते हैं जहाँ पर कोई ना कोई बात सोच आ ही जाती है दिमाग में। दिमाग है, दिमाग तो सोचेगा, वो तो चलता ही रहता है, वो तो एक ऐसी ही चीज है जिसको कोई स्टॉप सोते हुए भी नहीं है, लेकिन आपको कंट्रोल करना है।
बस उसमें फिर यही है जी, उसमें यही है कि अपनी नीयत चेक करें, काम कोई भी काम करने से पहले, कहीं पे जाने से पहले कि मैं क्यों कर रही हूँ, मतलब क्या लोगों के लिए कर रहे हैं आप लोग या किसी के लिए। तो I think वहीं पे आप अपने आप को वो एनालाइज कर लेते हो और वो काम की क्वालिटी भी बढ़ जाती है और मेरे ख्याल में वो ईगो भी खत्म हो जाता है।
ऐसे ही है, ऐसे ही है। जब आप सोच लेते हो, जब उसको काम करने से पहले, कोई चीज सोचने से पहले आप उसको एक पूरा उसका सांचा ढाल लेते हो कि सबसे पहले आप ये कर किसके ले रहे हो, उसके बाद इसका फायदा किसको होने वाला है, किसको नुकसान होने वाला है।
एग्जैक्टली।
जब ये चीजें आप असेस कर लेते हो तो ये चीजें आपकी वैसे ही खत्म हो जाती है। लेकिन एक्चुअली हमारे में हम लोगों को इस चीज की तरबियत ही नहीं है कि हम लोगों ने अपने किसी काम को एनालाइज करना है। हमने मोस्टली आगे पीछे लोगों को देख के ही करना है, अच्छा उसने कर लिया मैं भी करूंगा, करूं, चाहे वो आप कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, आप उसमें कूद पड़ोगे और फिर आप उसके अंदर परेशान, if you are not capable, या आपकी वो इतनी आपकी वो नहीं है सकत कि आप उसको अचीव कर सको, तो जाहिर बात है वो आपको बैड थॉट्स की तरफ लेके जा रही है, आपको सक्सेसफुल नहीं कर रही है और आप ब्रेक हो रहे हो। तो ये सारी चीजें इंटरलिंक्ड होती हैं। जी सना।
जी मैडम, मैं एक्चुअली सॉरी, टॉपिक से हटकर कुछ पूछने लगी थी।
सना,
मैम, ये यूट्यूब जो आपने लिंक दिया चैट
सना आपकी आवाज़ बहुत कम है बेटा, मुझे समझ ही नहीं आ रही है। I am so sorry, मुझे आपकी आवाज़ ही नहीं आ रही है। या तो ऊंचा बोलो तो या फिर I am gonna take someone else.
Ma'am, अब आवाज़ आ रही?
हाँ, इतनी आवाज़ बोलो।
जी मैम। मैम एक्चुअली सॉरी, मैं टॉपिक से हटकर बात कर रही हूँ। मैम, जो चैट सेशन में यूट्यूब वीडियो का लिंक सेंड किया है, इसका क्या करना है, मुझे कुछ पता नहीं क्योंकि it's my first day.
ये आपका जो कल हमने टेस्ट लेना है उसका लिंक है, इसको आप लोगों ने प्रिपेयर करना है। आपको न्यूबी सेशन में एक्सप्लेन कर दिया गया है कि इसको किस तरीके से आपने तैयार करना है, वो आप तैयार करेंगे और कल आपका एक टेस्ट होगा 15 मिनट का, जिसकी तैयारी आपने इससे करनी है। ओके,
Ji ma'am, yes ma'am.
किसी का और कोई बात किसी ने शेयर करनी है तो कर लें, then I have to leave. Okay, no one? Okay, thank you very much everyone. Inshallah see you tomorrow.